श्री गनेशाय नमाहा नमस्कार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिती ले कर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहु चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्रमा थर्ड हाउस में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बड़ुतरी करने वाला है जी हाँ इस समय में आप स्वस्तर होगे और मस्तर होगे बिमारियों से आप दूर ही रहोगे इस समय में आपक काम करने की गती भी बढ़ेगी इस समय में उन लोगों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है जो अपना व्यापार छोटी-छोटी यात्राएं से करते है यानि उन्हें व्यापार करने के लिए छोटी-छोटी यात्राएं करनी पड़ती है इस समय में यात्राएं होने के य चंद्रमा की नवम भाव पर दुष्टी होने से दिन आप के लिए भागेशाली रहने वाला है, लेकिन चंद्रमा पराक्रम क्षेतर में गोचर कर रहे है, उस वज़े से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी कापी करनी पड़ सकती है, व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाब होने वाला है, प्यापारियों के लिए निवेश करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा, निवेश कर सकते है, इस समय में निवेश करने से अच्छा लाब होने की संभावना रहेगी, इस समय में आप धार्मी कृत्ति के नजर आओगे, विदेश जाने की प्लानिंग इस समय में आप कर पाओगे, इस समय में अगर आपके छोटे भाई बहन हैं, तो उनके साथ आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे, जी हाँ उनके साथ कोई अनबंधी तो वो तो पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी, और आपके रिष्टे औ की बात करते हैं, तो इस समय में स्टूडन्स को इस दिन खास ध्यान रखना होगा, इस समय में आप भागे के भरोसे बिल्कुल भी ना बैठे, जी हाँ भागे के भरोसे बैठने से कुछ नहीं मिलने वाला, इस समय में स्टूडन्स जितना अधिक परिश्रम करेंगे, उतन तरह से चले तो ज्यादा अच्छ रहेगा अगर personal life की बात करते हैं love life की बात करते हैं तो यह समय love life के लिए भी बेहतरीन हैं गूमने फिरने के लिए life को enjoy करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करें इस समय में नए रिष्ते बन सकते हैं और पहले से बने हुए रिष्ते और मजबुत बनेंगे जो लोग अविवाहित है उन्हें भी अच्छे रिष्टे आने की इस समय में संभावना रहेगी समय का अच्छा उपयोग जरूर करे इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर अधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर जाए तो ज्याद अच्छे रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते विड़ियोमें आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में शफल होने के लि तो कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में नहीं कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भागय को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तर चप्पल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर साप सूत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीज़े देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिलकुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हा वजे से घर के छत को पूरी तरे से साप रखे, clean रखे साथी दोस्तों हम हमेशा देखते है घर के उपर जाने के दिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नही लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बन सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद